नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि यदि आपने Google Drive के अंदर कोई फोटो सेव किया था और वो फोटो आपने डिलीट कर दिया है तो कैसे आप वापस उस फोटो को रिस्टोर यानी कि रिकवर कैसे कर सकते हैं, वापस कैसे ला सकते हैं, आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। यदि आपको भी जानना है तो हमारे वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। तो दोस्तों मैं हूं सूर्यप्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. दोस्तों चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों Google Drive के अंदर कोई फोटो यदि डिलीट होता है तो कैसे आप उसे रिकवर करते हैं। सबसे पहले आपको देखिए Google Drive को ओपन करना है। जैसे आप Google Drive को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद जैसे यहाँ देखिए ओपन होता है, यहाँ पर आपको सारी वो फाइल नजर आएगी, जो फोटो नजर आएंगे जो Google Drive में सेव होगी। लेकिन यदि आपने किसी Google Drive की किसी फोटो को डिलीट कर दिया है तो Google Drive के अंदर क्या होता है, कोई भी फोटो या वीडियो या फिर कोई भी फाइल डिलीट होती है, डिलीट होने के बाद एक जगह जाती है, तो वो जगह कौन सी है जिसे आप जहाँ पर जाकर आप वापस उस फोटो को प्राप्त कर सकते हैं। देखिए करना क्या है, Google Drive से कोई फोटो यदि आपने डिलीट कर दिया एक बार, तो एक बार और क्या करना है, वापस प्राप्त करने के लिए गलती से हो गया है तो आपको तीन लाइन पे क्लिक करना होता है। एंड तीन लाइन पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन नजर आएगा बिन। यहाँ पर देखिए जैसे आप क्लिक करते हैं, यहाँ पे क्लिक कीजिए। अब जो भी फोटो होंगे पिछले, देखिए item are deleted forever after thirty days, यानी कि एक बार जो भी फोटो आप डिलीट करते हैं Google Drive के अंदर से, वो फोटो डिलीट होने के बाद एक बार वापस यहाँ पर आता है और यहाँ पर आने के बाद तीस दिन तक रहता है और अपने आप डिलीट हो जाता है। तो तीस दिन के अंदर यदि आप भूलवश वापस चाहते हैं रिकवर करना तो रिकवर कर सकते हैं, इकतीसवें दिन अपने आप ये हट जाएंगे। तो मान लीजिए आपको रिकवर करना है इस फोटो को, ये फोटो डिलीट हो गया है तो इसके ऊपर क्लिक करना हो तीन बिंदु के ऊपर, एंड फिर यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा रिस्टोर, एंड यहाँ पर देखिए डिलीट फॉर एवर पे क्लिक करोगे तो हमेशा के लिए यहाँ से भी डिलीट हो जाएगा, जैसे वापस आप रिकवर नहीं कर सकते हो। तो आपको रिकवर करने के लिए रिस्टोर पे क्लिक करना होगा। जैसे आप रिस्टोर पे क्लिक करोगे ये फोटो यहाँ से हट गया और ये रजिस्टर हो गया, यानी कि उधर आ गया है। अब आपके Google Drive में वो फोटो आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से यही तरीका है जिसके माध्यम से आप Google Drive के अंदर देखिए फोटो आ गया यहाँ पे। तो क्या है सिस्टम, यही सिस्टम है जिसके द्वारा आप अपने Google Drive के अंदर कोई फोटो या वीडियो या फिर कोई फाइल डिलीट हो जाती है तो बिन करके जो फाइल होती है उसके अंदर जाती है, वापस उसके अंदर आप रजिस्टर पर क्लिक करके वापस उस फोटो को रिकवर कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको एक छोटी जानकारी देनी थी। ये दोस्तों आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी और वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। और दोस्तों आपको Google Drive से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने सुझाव को रख सकते हैं, या फिर आप हमसे डायरेक्ट Instagram पर भी संपर्क कर सकते हैं, नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये दोस्तों मिलते हैं वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।